सब्सक्राइब कीजिए यसरा सलूशन्स यूटूब चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंज मैं उमकेस पातिदार और आप देख रहे हैं हमाई यूटूब चैनल यसरा सलूशन्स तो फ्रेंज हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और गिरेट और सांधार वीडियो लेगा तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी Android डिवाइस को फास्ट चार्ज कैसे कर सकते तो फ्रेंज इसके लिए आपको अपनी Android डिवाइस की सेटिंग को ओपन कर लेना होगा ओके तो जैसे ही आप Android डिवाइस की सेटिंग को ओपन करेंगे नीचे की और आपको एक ओप्सन मिलेगा ऑबाउट फोन तो अबाउट फोन पर आपको टेप करके इसको ओपन करनेना होगा तो जैसे ही अबाउट फोन को आप टेप करके ओपन करेंगे तो अबाउट फोन का पेज खुल जागा और इसही में software information या फिर दूसरी device में build number का ओप्सन भी हो सकताembμαι तो इसमें about phone open करने के बाद software information में आएंगे और इसी में build number का option मिलेगा तो यहां पे build number पर 7 to 8 time tape करना हमें पहले से enable किये हूँ ठीक है developer mode को तो अब यहां से में exit हो जाता हूँ हमारा जो developer option यहां से enable हो चुका अब इसके बाद जो developer option में हमको जाना होगा ठीक है और उपर से developer option को हमको on करना होगा तो जैसे developer option को on करेंगे यहां पर हमें permission मांगेगा तो ok करके permission दे देना है तो जैसे हम permission दे देंगे ok करके तो हमारा जो developer option enable हो जाएगा और इसी में नीचे के बाद आपको जाना है USB configuration का एक option आपको मिलेगा तो यहां पर आपको simply tape करना है media transfer protocols तो इसको change करके charge this phone का जो option है आपको उसको enable कर देना होगा जो सबसे उपर आप देख पा रहोंगे charge this phone इस option को select कर लेना तो इस option को जिससे ही आप select करेंगे तो जब भी आप अपने original charger से आपके phone को charge करेंगे तो वो पहले की तुलना में fast charge होगा एक working method है hundred percent तो यहां से मैं बेग हो ज charge करना है तो friends एक यह शांदार trick है जो मैं आपके लिए आज इस वीडियो में लेकर आया तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो friends वीडियो पसंद आया तो नीचे like बटन दबा के like जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूले और यदि आपने हमा झाल